हो चला कमर के भीतरे हम बानी हीटरे।
मतलब कि चलिए कमरा में और बिस्तर को गर्म कीजिए तो सर्दी नहीं लगेगा। कि चला कमर के भीतरे हमहू बानी हीट रे। आज pawansingh का एक और अश्लील भरा सॉन्ग आया है जो कि जारा सॉन्ग है, और pawansingh एक बार फिर दोबारा अश्लीलता में अपना लकीर खींच दिए हैं, क्योंकि जो pawansingh के सॉन्ग का बोल है कि चलो कमर के भीतरे हमहू बानी हीट रे। अब pawansingh आखिर बताना क्या चाहते हैं कि बिना इलेक्ट्रिसिटी के, बिना बिजली के कौन सा ऐसा आधुनिक समय में आ गया हीटर जो बिना इलेक्ट्रिसिटी के चलेगा, और ऐसा क्या है जिसे pawansingh कमर के भीतर जाकर ठंडा करना चाहते हैं। और जो pawansingh का सॉन्ग आया है, न तो इसका टीजर लॉन्च किया गया, न तो इसका पोस्टर आया है, और अचानक से आज pawansingh के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर ये सॉन्ग आता है। और सॉन्ग आने के बाद अभी तक सॉन्ग जिस समय हम वीडियो शूट कर रहे हैं एक मिलियन क्रॉस कर गया है, और तीसरे नंबर पर ये जो सॉन्ग है ये सॉन्ग ट्रेंड कर रहा है। तो आगे सुनिए कि गाना का बोल क्या है। तो आपने सुना कि कह रहे हैं कि chapdhanho सरदिया न लागी, अब मजा मिली तो हरदिया न लागी। अब ये बताना क्या चाह रहे हैं, शायद आप लोग भी समझ गए होंगे कि chapdhanho सरदिया न लागी मतलब कि चलिए कमरा में और बिस्तर को गर्म कीजिए तो सर्दी नहीं लगेगा, और जब मजा मिलेगा, जब बिस्तर गर्म होगा जब मजा मिलेगा तो फिर हल्दी नहीं लगेगा। यानी कहने का मतलब है कि जब मजा मिल रहा है तो फिर शादी करने की जरूरत क्या है। ये pawansingh का जारा सॉन्ग है। अब इसमें आप लोग को अश्लीलता दिख रहा है या नहीं दिख रहा है, हमें तो अश्लीलता कुछ दिख रहा है। बाकी pawansingh इससे पहले भी अश्लील स्टार अगर कहा जाए, pawarstar भी है, लेकिन ऐसा pawarstar का कोई जरूरत नहीं है जो हमारे समाज को गंदा करे। इतने बड़े लेवल पर है, भोजपुरी के जाने माने सिंगर है, भोजपुरी के एक बड़े हस्ती है, और अगर ऐसा, ऐसा गाना लेकर आते हैं जिसमें अश्लील शब्द का इस्तेमाल किया गया हो, क्या आप बताइए कि आप अपने माँ बहन के साथ इस गाना को सुन सकते हैं? शायद आपका जवाब होगा नहीं। तो जब हम अपने माँ बहन के साथ अगर किसी गाने को नहीं सुन सकते हैं तो क्या वो गाना अश्लील मुक्त हो सकता है? ऐसा कौन सा भाई हीटर है जो बिना इलेक्ट्रिसिटी के चलता है और मैं चलत चाप धन हो सरदिया न लागी, और जब मजा मिली तो हरदिया न लागी। कहने का मतलब है कि चलिए बिस्तर को गर्म कीजिए। और भोजपुरी इंडस्ट्री में लगातार विवाद होते रहता है इसी चीज को लेकर कि जो सिंगर है बिस्तर गर्म करने को कहते हैं, और pawansingh पर भी ऐसा कई बार आरोप लगा है। और अगर ऐसा ही अश्लील गाना गाकर अगर भोजपुरी को trending में लाना है, नंबर वन पर लाना है, तो ऐसा नंबर वन और trending हमको नहीं चाहिए, हमको निचले स्तर पर ही चाहिए, लेकिन साफ सुथरा चाहिए, जिस गाना को हम अपने समाज में बजा सके, सुन सके, माँ बहन के साथ सभी लोग बजा सके। क्या आप लोग को लगता है कि इस गाना को माँ बहन के साथ सुना जा सकता है? अगर शायद आप लोग को लगता है तो आपके लिए गाना अश्लील नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से गाना अश्लील है। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है वीडियो के बारे में, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा।